Hello students, welcome to Abhilakshya academy. Abhilakshya academy में आप सभी का स्वागत है और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं percentage का Part-7, जिसमें रहेंगे सेल्समैन वाले क्वेश्चंस और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को इंक्रीज या डिक्रीज करने वाले क्वेश्चंस। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन इसमें हमने डाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्लास और फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो इसमें क्या कह रहा है कि जो सेल्समैन है, जो सेल्समैन है वो 12% कमीशन लेता है, उसके द्वारा से, अ, टोटल सेल्स जितनी भी होती है और 15,000 से ऊपर की जो सेल होंगी उस पर 1% का बोनस और लेता है। मतलब ये कि भाई उसने 15,000 की सेल करी, उस पर तो 12% कमीशन मिलेगा ही, और 12% मतलब 15,000 से ऊपर की जितनी भी सेल करेगा उस पर 12% तो मिलेगा, मिलेगा ही, पर, पर साथ में 1% का बोनस और मिलेगा। ठीक है, क्योंकि उसने कहा है ना टोटल सेल जितनी भी करेगा उस पर 12% तो कमीशन मिलना ही है, लेकिन 15,000 से ऊपर की सेल पर 1% और कमीशन मिलेगा। ठीक है, चलो इसने कहा इसके द्वारा जो टोटल अर्निंग्स हुई वो 7,650। ठीक है, अब यहाँ पर हमें पता करना है कि उसके द्वारा टोटल सेल्स कितनी हुई। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो इसको दो तरीके से किया जा सकता है, दो तरीके से किया जा सकता है। पहले एक कॉन्सेप्ट देखते हैं, कॉन्सेप्ट समझ आएगा आपको, फिर तुम दूसरे मेथड पे चलते हैं। देखो क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि 15,000 की सेल पर 12% तो कमीशन मिलेगा। तो हमने कहा कि 15,000 रुपए पर अगर मैं 12% कमीशन निकालता हूँ, कितना 12% कमीशन निकालता हूँ, तो मेरे पास आते हैं कितने रुपए, 1800। अगर मैं 15,000 रुपए की सेल करता और उस पर 12% कमीशन मिलता तो 1800 रुपए की इनकम आती, लेकिन उसके पास आई इनकम कितनी, 7,650, कहीं ज्यादा है। तो हम ये देखेंगे कितनी ज्यादा आ रही है। 7,650 में से 1800 रुपये अगर मैं माइनस कर दूं तो मेरे पास आएंगे ये कितने, 0 5 8, और ये आ जाएगा 5,850 रुपये। इसका मतलब ये है कि अगर 15,000 रुपये पर 12% कमीशन मिलता तो 1800 रुपये आते, और ये जो एक्स्ट्रा रुपए आ रहे हैं, मतलब उसके पास जो इनकम 7,650 बन रही है, मतलब 5,850 ज़्यादा जो रुपए आ रहे हैं, वो कहीं ना कहीं वो इनकम होगी जो उसने सेल 15,000 से ऊपर की की होगी। ठीक है, समझ रहे हो आप। तो हमने कहा कि वो जो 15,000 रुपए की ऊपर की सेल है उसको हम सेल मान रहे हैं, उस सेल पर उसको 12% तो कमीशन मिलता ही, प्लस साथ में 1% बोनस और मिलता। इसका मतलब टोटल उस सेल पर उसको 13% का कमीशन मिलता, तो उस सेल का 13% कमीशन जो है वो इतना बनना चाहिए 5,850। ठीक है, कितना बनना चाहिए, 5,850। तो अब हम क्या करेंगे, वो सेल निकाल लेंगे। ठीक है, सेल कैसे निकलेगी, देखो पाँच हजार आठ सौ पचास, ये तेरह जो गुणा हो रहा था इधर आके भाग हो जाएगा और ये सौ इधर गुणा भाग हो रहा था तो गुणा हो जाएगा। तेरह से काटेंगे, तेरह चौक बावन, दो छः बचे, तेरह पंजे पैंसठ और जीरो। इसका मतलब यहाँ पर सेल कितनी आ गई, पैंतालीस हजार। मतलब ये कि पैंतालीस हजार रुपए की सेल वो सेल है जिस पर उसको तेरह परसेंट का कमीशन मिला है, मतलब बोनस सहित, ठीक है। तो पैंतालीस हजार ये और पंद्रह हजार रुपए की सेल उसने पहले की थी, ठीक है, जिस पर उसको बारह परसेंट कमीशन मिला था। उसने पूछा क्वेश्चन में टोटल सेल बताओ, टोटल सेल मतलब जितना भी उसने टोटल सेल की होगी, तो पैंतालीस हजार ये और पंद्रह हजार ये, तो टोटल हमारा जो आंसर आ जाएगा कितना आ जाएगा, साठ हजार, ठीक है। अब इस मेथड में क्या प्रॉब्लम है कि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, पहले एक बार हमने बारह परसेंट कमीशन निकाला, फिर हमने देखा ये कितना एक्स्ट्रा आ रहा है, फिर वो एक्स्ट्रा हमने देखा कि ये सेल का इतना परसेंट है, फिर हमने निकाला, फिर ये पैंतालीस हजार आया, फिर हमने वो ऐड किया पिछले वाली सेल में, तो टोटल सेल तब निकल कर आई, ठीक है। इसको दूसरे मेथड से थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स सोच के देखते हैं कि इसको हम कैसे करें। देखो देखो क्या हम ये बोल सकते हैं, देखो प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है कि जो इसका कमीशन है, कमीशन का रेट अलग अलग है कि भाई पंद्रह हजार रुपये पर बारह परसेंट, पंद्रह हजार से ऊपर कहीं ना कहीं एक परसेंट और मतलब तेरह परसेंट मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, उस कमीशन को इक्वेट कर देंगे। मतलब देखो ये कह रहा है कि पंद्रह हजार रुपये, ठीक है, तो पंद्रह हजार रुपये पर तो इसको मिल रहा है बारह परसेंट कमीशन और पंद्रह हजार रुपये से मिल रहा है उसको तेरह परसेंट कमीशन, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक परसेंट का फर्क आ रहा है, समझ रहे हो बात। तो हम क्या करेंगे, इस बारह परसेंट पर जितना भी मिल रहा था उस पर एक परसेंट अगर मैं और दे दूं तो मैं ये कह सकता हूं इस पर भी तेरह परसेंट मिलेगा और इस पर भी तेरह परसेंट मिलेगा, इसका मतलब टोटल सेल का तेरह परसेंट मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, इक्वेट करेंगे कि भाई पंद्रह हजार पर अगर मैं एक परसेंट बोनस दे दूं, मतलब ठीक है इनकम तो इंक्रीज होगी, तो पंद्रह हजार रुपये पर अगर मैं एक परसेंट दे दूं तो कहीं ना कहीं इनकम में डेढ़ सौ रुपये और आ जाएंगे, इनकम में डेढ़ सौ रुपये और आ जाएंगे। लेकिन सात हजार छह सौ पचास में अगर मैं डेढ़ सौ जोड़ता हूं तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ये आप ऐड करोगे तो सेवेंटी एट हंड्रेड, अठहत्तर सौ रुपये उसकी इनकम हो जाएगी। हाँ, अब ये हम कह सकते हैं कि पहले वाली सेल पर भी अब उस, उसको तेरह परसेंट मिला और बाद वाली सेल पर भी उसको तेरह परसेंट मिला, तो टोटल मिलाकर आपका टोटल सेल पर अब आपका तेरह परसेंट कमीशन। तो अब हम ये बोल सकते हैं टोटल सेल जो भी थी, टीएस मतलब टोटल सेल, उसका अगर मैं तेरह परसेंट निकालूं तो वो अठहत्तर सौ आना चाहिए। कितना, अठहत्तर सौ, क्योंकि अठहत्तर सौ कैसे आया, वन परसेंट बोनस दे दिया पहले वाली सेल पर भी, तो टोटल तेरह परसेंट का बोनस आ रहा, मतलब कमीशन आ रहा है। तो टोटल सेल जो आ जाएगी आपका ही अठहत्तर सौ बटे में तेरह गुणा सौ, आपका आ जाएगा कितना, छह सौ, मतलब यहाँ पर आ जाएगा साठ हजार।
कितना आ जाएगा, साठ हजार आ जाएगा। तो आप इस पर टिक कर सकते हो साठ हजार। ठीक है, अब ये समझ पाए हो आप कि हमने क्या करा है, जो कमीशन का रेट था वो इक्वेट कर दिया कि भाई पहले वाले पर भी अगर तेरह दे दें और बाद वाले पर भी तेरह दे दें तो कहीं ना कहीं टोटल सेल का तेरह परसेंट इनकम आ जाएगी। इस तरह से हमने किया है। इसी तरह का सेकंड क्वेश्चन देखो आप, एक सेल्समैन था, उसको नौ परसेंट का कमीशन मिलता है, उसके द्वारा सेल की जाए, ठीक है, जितनी भी सेल करेगा, और एक परसेंट का बोनस और मिलेगा बीस हजार पर। तो हम सेकंड वाला ही मेथड अपनाते हैं, ये जो कमीशन का रेट है उसको इक्वेट कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, बीस हजार, बीस हजार पर अगर मैं एक परसेंट का कमीशन और दे देता हूं तो मैं ये कह सकता हूं कि दो सौ रुपये इनकम और हो जाएगी। जितनी भी पहले इनकम आ रही थी उस पर दो सौ रुपये और आ जाएगी, तो सिक्सटी एट हंड्रेड रुपीज आ रही थी तो दो सौ रुपये और जुड़ जाएंगे, तो जो टोटल अर्निंग है अब मेरी वो कितनी आ जाएगी, सिक्सटी एट हंड्रेड प्लस दो सौ, सात हजार आ जाएगी। कितनी आ जाएगी टोटल अर्निंग, सात हजार। हाँ, अब ये मैं कह सकता हूँ कि अब जो पूरी सेल था उस पूरी सेल पर अब मैंने क्या करा है, नौ और एक टोटल दस परसेंट कमीशन दे दिया है। तो टोटल सेल का दस परसेंट अगर मैं निकालूं तो सात हजार रुपये आना चाहिए, क्योंकि ये सात हजार रुपये वही है इनकम। ठीक है, तो टोटल सेल जो है वो कितनी आ जाएगी आपकी, सत्तर हजार आ जाएगी। ये दस इधर जाके गुणा हो जाएगा तो सत्तर हजार इसका आंसर आ जाएगा। इस तरह से हमें ये करना है। ठीक है, उम्मीद है ये आपको चीज़ें समझ आ रही हैं। अगर नहीं समझ आती है तो कभी भी आप कमेंट करें, आपका कमेंट का जरूर जवाब मैं दूंगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो, A salesman is given five one by two percent commission on the total sales made by him. एक सेल्समैन द्वारा जो कमीशन दिया जाता है, साढ़े पाँच परसेंट का कमीशन दिया जाता है जितनी भी वो सेल करता है, और साथ में एक बोनस भी दिया जाता है आधा परसेंट का दस हजार से ऊपर की सेल का। ठीक है, हम इक्वेट कर देते हैं कि दस हजार रुपये पर भी दे देते हैं, भाई दस हजार से ऊपर ही ऊपर क्यों देना है, दस हजार से नीचे वाले पर भी दे देते हैं, तो उसका आधा परसेंट, परसेंट हटाएंगे तो दो जीरो और आ जाएंगी। ठीक है, तो आ जाएगा कितना, पचास रुपये और आएगा। तो अगर ये पचास रुपये इनकम और इंक्रीज हो जाती है तो इसमें जब आप ऐड करोगे उन्नीस सौ नब्बे में पचास रुपये ऐड करोगे तो बीस चालीस आ जाएगा, मतलब दो हजार चालीस रुपये इतनी इनकम और आएगी, मतलब इतनी इनकम हो जाएगी टोटल। ठीक है, अब ये कह सकते हैं ये जो इनकम है दो हजार चालीस, ये पूरी की पूरी सेल का कितना परसेंट है, पाँच, साढ़े पाँच और आधा, मतलब टोटल छह परसेंट है। ठीक है, क्योंकि बाद में तो छह मिल ही रहा था, हमने पहले भी आधा दे दिया तो टोटल छह हो गया। तो टोटल सेल का अगर मैं छह परसेंट निकालूं तो कहीं ना कहीं कितना आएगा, दो हजार चालीस। तो टोटल सेल आप निकाल सकते हो कि दो हजार चालीस बटे में छह गुना सौ। ठीक है, अब आप इसको कैंसिल करोगे तो छह तिया अट्ठारह, ठीक है, दो बचे छह अट्ठे, सॉरी छह चौक चौबीस, तीन, ये आ जाएगा कितना, चौंतीस हजार।
तो इस तरह से आप इसको कर सकते हो, ठीक है। बस आपको क्या करना है, कमीशन को इक्वेट करना है। इक्वेट जैसे आप करोगे तो कहीं ना कहीं आपको जो अर्निंग है वो बढ़ जाएगी, और अगर अर्निंग बढ़ जाएगी तो आप ये देखोगे कि भाई जो कमीशन है वो इक्वेट हो गया है, जितना पहले था उतना ही कमीशन बाद में भी हो गया है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखो न्यूमरेटर वाला क्वेश्चन आ गया। एक न्यूमरेटर, एक फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन मतलब एक भिन्न है, उसका जो न्यूमरेटर है उसका, उसको इंक्रीज कर दिया गया है 200% और डिनोमिनेटर भी इंक्रीज कर दिया 350%, ठीक है। तो इसने कहा कि जो फ्रैक्शन है वो 5 सहित 1/2 हो जाता है। मतलब ये कि अगर उसका न्यूमरेटर जो भी था, देखो कभी भी कोई भी वैल्यू हमेशा 100% रहती है, कोई भी वैल्यू 100% रहती है। अगर आप उसको जितना भी परसेंट बढ़ाओगे तो वो उतना परसेंट बढ़कर प्लस हो जाएगा। जैसे कि मान लो कोई चीज 100% हमेशा होती है, अगर उसमें आप 10% की वृद्धि करते हो तो 100 तो वो था ही, 10 और बढ़कर वो 110% हो जाएगा, ठीक है। कोई भी चीज इंक्रीज होकर वो percentage क्या हो जाती है, 100% में ऐड हो जाती है। अगर कोई चीज घट रही है जितना परसेंट, तो 100% में से ही वो क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है। तो यहाँ पर अगर हम इसको देखें तो मान लो मैं ये कह रहा हूं कि दो फ्रैक्शन थे एक्स और वाई, सॉरी एक फ्रैक्शन था जिसका न्यूमरेटर एक्स था और डिनोमिनेटर क्या था, वाई था। अब इसने कहा कि न्यूमरेटर को बढ़ा दिया गया 200, तो इसका मतलब 100 तो वो पहले से ही था और उसको 200 अगर बढ़ा दोगे तो उसका वो 300% हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 300% हो जाएगा। और जो डिनोमिनेटर है वो 350% इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब पहले 100 था, 350 और बढ़ा दिया तो कहीं ना कहीं वो कितना आ गया, 450% आ गया। और ये सब होने के बाद वो फ्रैक्शन कितना हो जाता है, 5/12, ठीक है। तो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं कि भाई percentage से percentage कैंसिल, ठीक है, 0 से 0 कैंसिल, 15 से 2 बार 30, 15 से 3 बार 45, ठीक है। तो एक्स वाई को यहीं रहने देते हैं और ये 2 को नीचे जाके गुणा कर देते हैं, 5/12 गुणा 2 नीचे, और ये 3 ऊपर जाके गुणा हो जाएगा तो 3 चौक 12 और ये आ जाएगा 5/8, ठीक है। इस तरह से आप इसको कर सकते हो और ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए। इस तरह से आप इसको कर सकते हो, ठीक है। कभी भी इसको घटाना हो, मान लो अगर ये घटाना होता तो 100 में से माइनस हो जाता, कोई भी जितना भी परसेंट आप घटाओगे, 20% घटाना है तो 80 हो जाएगा, 30% घटाना है तो 70 हो जाएगा, 50% बढ़ाना है तो 150 हो जाएगा। तो वो 100 में ही प्लस या माइनस होता है, क्योंकि कोई भी चीज़ हमेशा 100% होती है, ठीक है। कोई भी चीज़ हमेशा इनिशियली क्या रहती है, 100% रहती है। अगर आप उसको बढ़ाओगे जितना भी परसेंट तो वो उसी 100% में ऐड होकर वो उसकी करंट वैल्यू हो जाएगी। चलो नेक्स्ट और बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन देखते हैं कि दो नंबर्स हैं भाई, the sum of two numbers is 520, if the bigger number is decrease by 4% and smaller number is decrease increase by 12% the number becomes equal, ठीक है। दो नंबर हैं भाई, देखो दो नंबर आप ए और बी ले लेते हैं या एक्स और वाई ले लेते हैं।
देखो दो नंबर हमने मान लिया क्या, एक्स और वाई। इसने कहा कि इन दोनों का जो टोटल है वो 520 है। ये हमारे पास एक इक्वेशन है, छोड़ो इसको। इसने कहा कि ए, एक नंबर जो बड़ा नंबर, जो भी बड़ा नंबर है उसको चार परसेंट घटा दिया गया है। तो क्या मैं एक नंबर एक्स मान लेता हूँ, बड़ा नंबर वही मान लो एक्स, उस एक्स को अगर चार परसेंट घटाओगे तो वो क्या कितना हो जाएगा, उसका छियानवे परसेंट हो जाएगा। मैंने कहा था हंड्रेड में से घटा देना है, ठीक है। और वो इक्वल हो जाएगा किसके, जो स्मॉलर नंबर है बारह परसेंट इंक्रीज हो गया तो, तो y जो है अगर बारह परसेंट इंक्रीज करोगे तो एक सौ बारह हो जाएगा। और ये होने के बाद ये वाला और ये वाला नंबर क्या हो जाएंगे, the number obtained are equal. मतलब जो भी नंबर इस तरह से करने के बाद ये आएंगे वो दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल। इसलिए मैंने यहाँ पर इक्वल का साइन लगा दिया है, ठीक है। यहाँ तक समझ आया आपको। उसके बाद देखो इसने कहा द स्मॉलर नंबर इज, इसने पूछा छोटा वाला नंबर बताओ, छोटे वाला नंबर। तो हमने कहा ठीक है, सौ से सौ कैंसिल हो गया, ठीक है, यहाँ तक हमें समझ आ गया। आपके इसके बाद आप काट सकते हो इसको। देखो अगर मैं चार से काटूं तो चार से काट लेते हैं, तो चार से चार से दो बार आठ, चार चौक सोलह, चार से चार, चार दूनी आठ और ये बचा अट्ठे बत्तीस, ठीक है। चार से छः बार, चार से सात बार, तो कहीं ना कहीं x गुना छः आ गया और y गुना सात आ गया। तो x और y का अगर मैं अनुपात निकाल लूँ, बटे में कर दूं, तो सात बटे क्या आ जाएगा, छः। मतलब एक वैल्यू अगर सात है, मतलब देखो बड़ी वाली वैल्यू सात ही आ रही है, अगर बड़ी वाली वैल्यू सात है तो छोटे वाली क्या है, छः है। ये अनुपात आया है, ये क्या आया है, आया है अनुपात। तो x और y दो संख्याएं थी, तो अनुपात अगर मैं कहूं कि एक का x सेवन आ रहा है और एक का सिक्स आ रहा है, मतलब एक संख्या अगर सात है तो दूसरी संख्या छह है, दोनों का टोटल तो हमें पता था पाँच सौ बीस। तो अगर हम ये दोनों अपनी संख्या मान के चलें सात और छह, तो इन दोनों को अगर मैं टोटल कर रहा हूं सात और छह, तो ये तो हमारे पास आ रहा है कितना, तेरह। हमारे हिसाब से मतलब अनुपात के हिसाब से सात और छह का जोड़ कितना आ रहा है, तेरह। लेकिन सवाल कह रहा है नहीं, दोनों का जोड़ कितना है, पाँच सौ बीस। तो इस तेरह को पाँच सौ बीस बनाने के लिए किस संख्या से मैं गुणा करूं कि पाँच सौ बीस आ जाए। हमने कहा तेरह चौक बावन और एक जीरो लगाने के लिए जीरो से गुणा कर दिया, मतलब तेरह को चालीस से गुणा। अब दोनों में से छोटी संख्या कौन होगी भाई, सात वाली या छह वाली? छह वाली होगी, क्योंकि उसने बोला छोटे वाली संख्या बताओ। तो इस छह को भी चालीस से ही गुणा कर देंगे और ये कितना आ जाएगा, दो सौ चालीस। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। इस तरह से आपको करना है, ठीक है। तो percentage के लिए हम अब इतना ही रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम प्रॉफिट एंड लॉस को शुरू करेंगे बिल्कुल। और अगर आपको कोई भी डाउट होता है इसमें या कोई भी आप सजेशन देना चाहते हो तो बिल्कुल आप बेझिझक होकर आप हमें सजेशन भेजें, कमेंट करें हमें। और अगर आपको चीज़ें पसंद आ रही हैं तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में प्रॉफिट एंड लॉस के साथ। Thank you.